हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है और मैं एक साइक्याट्रिस्ट, हिप्नो थेरेपिस्ट, एनलपी ट्रेनर, काउंसिलर, कोच, सेक्सोलोजिस्ट और डिय अडिक्शन स्पेशलिस्ट हूं मैं आपको अताने वाला हूँ सफलता के कुछ सूत्र लोगों को हर वेक्टिको सफलता चाहिए, मगर सफलता के लिए जो करना पड़ता है वो हम करते नहीं है सफलता ये आपको चाहिए, तो करना क्या होँगा, सबसे एक मेर जो है, वो पहला है कि उसके बारे में एक्शन लेनी पड़ेंगे कृति करूझे करने करेंगे करेंग उसको जो भी जाये और बताता हूं कि कि मुलते कि सफल्टा चाहिए तो आपको जिपना मिलता प Coach लोगों को देना चलू को शहीद में जी कीमत्यमोरे से च्छ स्धाना मतलब थोड़ा सा ज्यादा देना a अब थोड़ा ज्यादा देना मतलब क्या है थोड़ा ज्यादा मतलब हमारे दूद वाला आता है वो दूद हमको सवेरे सवेरे हमारे दूद देता है और एक लिटर हमको दूद देता है और एक लिटर का उसने नाप देने के बाद में वो थोड़ा सा दूद और डालता है पै एक बार मैं सफर कर रहा था बस से लग्जुरी बस से अकुला से में पूना जा रहा था धूब काले के दिन थे बहुत गर्मी हो रही थी बस में जाके अंदर बैठा आधा था एसी पूरा चालू नहीं हुआ था थंडी नहीं लग रहे थी मतलब अंदर थंडगार नहीं थी और काफी सारा पस्यना भी आ रहा था बस चालो होने के पहले ही जो एजेंट से मैंने टिकेट बुक करवाया था वो एजेंट का आदमी अंदर आया और उसने हर वेक्ति को जन्होंने वो एजेंट से टिकेट बुक किया था उनको एक-एक पानी की बॉटल थंड़ थंड़े थंड़े पानी के बॉटल ऐसा एक मुफ्त प्रेसिंट में दे दिये और उसके उसने पैसे लिये नहीं हाला कि बॉटल कहां 15 कहीं 20 रुपे की मिलती है मतलब टिकेट के पैसे में ही उसने थ्वासा ज्यादा दिया जब मुझे दूसरी पार जाना था कुना में तो मैंने व हूर्सें कम देशलों 155 परदीशन लोग ऐसे कि जितना उनको मिलता है यह जो भावे उसके रूप मी बिलता है जो भी किमत मिलती है तो उसे 75 परदेशलों उससे कम देऔर सर्विस कम देंगे या माल थोड़ा सा हलका देंगे या बाकी जो भी करना चीह हो उतना करेंगे नहीं बाकी जो लोग है उसमें से साड़े चोविस टक का लोग जो है वो जितना दाम है उतना ही देंगे मतलब सव रुपे ले रहे तो सव रुपे का माल देंगे सव फीर ले रहे तो सव रुपे की मतलब उसकी किमत जो है सर्विस देंगे उतना करेंगे साड़े चोविस टक का लोग आधा टक का लोग या उससे भी कम होंगे कि जितना मिलता है उससे ज्यादा देंगे तब यह देखो कि जितना मिलता है उससे आप जादा दे रहे हो तो एक टेक्निक है यह तरीका है तो आपका गिराइक आपको फिर से रिपीट परचेस करने के लिए रिपीट खिरेदारी करने आएगा क्योंकि आपने उसको जादा दिया है तो सबलता का यह बहुत बढ़ा सूत्र है कि जो आपको मिलता है उससे आप जादा दो फिर जादा दो मतलब माल जादा दो उसको सर्वीस अच्छी दो गास्तमर का संतोष समादान सैटिसफेक्शन कैसा होंगा उसके लिए कुछ जादा करो उसको सर्वीस हम इतनी अच्छी देंगे कि वो ख्याल में रखेंगा और वो यह हम करते हैं तो समाधानी सैटिसफाइड कस्टमर जो है न वह रिपीट परचेस के लिए आपके बास में आएंगे जो कस्टमर समाधानी हुआ संतोष उसको मिला है और वो आपसे खुश है तो वो छे लोगों को बोलता है कि भई वहाँ जाके आप खरीदो माल मगर यदि एक कस्टमर यदि आपसे नाराज हुआ दुखी हुआ उसको सर्विस बराबर मिली नहीं तो वो कम से कम बाईस लोगों को जाके बोलेंगा कि मुझे यहां अच्छा अच्छी सर्विस मिली नहीं आप जाओ मत और इसमें बात और यह को थी है कि यह जो नाराज हुआ कस्टमर है ना वह आपके पास में आता भी नहीं बोलने के लिए कि मैं नाराज हूँ वो गायफ हो जाता है तो सफलता का यह बहुत बड़ा सूत्र है कि जतना मिलता है उसे जादा दो और कस्टमर सेटिस्फेक्शन कोई भी हालत में इसलिए हम काफी जगव फीड़िबैक फार्म लेते हैं कि कस्टमर से फीड़िबैक लो कि आपको कैसा लगा हमारी सर्विस कैसी लगी कुछ आपक कि इतने भी लोग संपर्क में हूँ उनको जरू के वीडियो शेर कीजिएगा इनको सफलता चाहिए उनको यह वीडियो शेर करते है और यह सूत्र उनके जीवन में यह लाते है तो मुझे विश्वा से कि उनको अच्छे तरह सफलता मिलेंगी और अपने बिजिनेस में के रूप से सफल हो जाएंगे आपको इदी वीडियो अच्छा लगता है तो जड़ू सब्सक्राइब करो थैंक यू वरी मिश्वार्ट